Hello guys, welcome back to my YouTube channel Doctor's Education Point. देखिए, बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी आपकी कि संहिता को लेकर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बना दीजिए मैम, बता दीजिए पेपर में किस तरीके से आता है। तो आप सबके डिमांड पर ही मैं आज आपको फर्स्ट चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाली हूँ। बाकी मैंने वन टू फिफ्टीन चैप्टर्स के सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एक साइड कलेक्ट किए हैं। मैं आपको सैम्पल पेपर प्रोवाइड करा दूंगी। टेलीग्राम का लिंक नीचे मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप हमारा चैनल ज्वाइन कर सकते हो, आपको वहां पर पीडीएफ मिल जाएगी। तो बच्चे देखो, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, मैं चैप्टर नंबर वन का बताऊंगी। सबसे पहले फॉर्मेट क्या है, फॉर्मेट आपका ये होने वाला है कि सबसे पहले टेन मार्क्स के क्वेश्चंस अरेंज किए गए हैं, फिर फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस अरेंज किए गए हैं, फिर टू मार्क्स के क्वेश्चंस अरेंज किए गए हैं। तो सबसे पहले आज हम जो बात करेंगे चैप्टर नंबर वन की, यानी कि आयुष्कामीयाध्याय की बात करेंगे। तो सबसे पहले जो टेन मार्क्स के वहाँ क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस चैप्टर से, वो देखेंगे हम। तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट है हमारा श्लोक नंबर, बुक के अंदर देख लीजिएगा कौन सा श्लोक नंबर है, लेकिन ये जो श्लोक है वो पेपर में बहुत ही ज्यादा पूछा जाता है। वृद्धि सामान्य सर्वेषां विपरीत विपर्या। ये श्लोक मैंने जब ऑनलाइन क्लासेस में पढ़ाई थी आपको, जिन बच्चों ने मेरा कोर्स परचेज कर रखा है उन्हें पता होगा अच्छे से, मैंने आपको एक एक श्लोक जो इंपॉर्टेंट है वो हाईलाइट कराया है वहां पर। तो बच्चे ये जो श्लोक है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिन्होंने कोर्स नहीं भी लिया है वो भी इसे अपनी बुक में हाईलाइट कर लें और इसे याद रखें कि पेपर में आता ही आता है, ठीक है। नेक्स्ट ऐसे ही क्वेश्चन दिया हुआ है कि फर्स्ट चैप्टर को आपको एक्सप्लेन करना है सूत्र स्थान के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा चिकित्सा चतुष्पाद, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर लॉन्ग क्वेश्चन पुटअप हो जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा इंपॉर्टेंस ऑफ सूत्र स्थान, सूत्र स्थान की इंपॉर्टेंस के ऊपर आ जाता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला हमारा अष्टांग आयुर्वेद। अष्टांग आयुर्वेद के ऊपर जो आठ ब्रांचेस हैं, मैंने आपको श्लोक भी याद कराया है। जिन बच्चों ने हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन कर रखी हैं उन्हें पता होगा मैंने आपको आठ जो ब्रांचेस हैं हमारी, जिसमें श्लोक भी दिया हुआ है, काय बाल ग्रह उद्वाग, वो श्लोक भी मैंने आपको याद कराया है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद करना है, ठीक है, लॉन्ग क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट रोग रोगी परीक्षा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा परीक्षा भाव और त्रिविध रोग कारण, रोगों के जो तीन कारण दिए हुए हैं वो भी इंपॉर्टेंट है, वो भी आपको याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बच्चे क्वेश्चन नंबर सेवन, जो कोटेशन ये दिया हुआ है विकृत अविकृत देहनम, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा, यहाँ से भी लॉन्ग क्वेश्चन पुटअप होता है, ये कोटेशन दे देते हैं वो। और नेक्स्ट जो मैंने सबसे पहले फर्स्ट बताया आपको ये वाला कोटेशन, ये दो क्वेश्चन कोटेशन जो है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में आ जाते हैं, तो अच्छे से आपको ये लर्न करने हैं। और इनका जो भी आपको लिखना है, डिस्क्रिप्शन किस तरीके से लिखना है, जिस तरीके से नोट्स मैंने आपको प्रोवाइड कराए हैं वो उसी तरीके से आपको लिखना है, ठीक है बच्चे। नेक्स्ट आता है हमारा श्लोक काल अर्थ कर्म नाम योगोहीन मिथ्याति मात्र का, ये श्लोक भी इंपॉर्टेंट है, मैंने यहाँ पे इंपॉर्टेंट श्लोक ही डाले हैं लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर, क्योंकि ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनाए हैं, जो इंपॉर्टेंट है वही क्वेश्चन यहाँ पे लिखे हैं मैंने, ठीक है, तो इसीलिए आपको ये अच्छे से प्रिपेयर करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है बच्चे हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है eight branches of Ayurveda and और तुम्हें बताना है कि आयुर्वेद का प्रयोजन क्या है, ठीक है बच्चे।
अष्टांग आयुर्वेद लिखना है आपको यहाँ पर कि उसके अष्ट आठ अंग कौन से हैं और आयुर्वेद का प्रयोजन लिखना है। तो ये नौ क्वेश्चन जो है हमारे नाइन क्वेश्चन, ये टेन मार्क्स के क्वेश्चन हैं जो हमारे फर्स्ट चैप्टर से पुटअप हो सकते हैं। अब देखो जो टेन दिया हुआ है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन, ये दिनचर्या स्टार्ट हो गया है यहाँ से, इसका मतलब क्या है, नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट हो गया है। तो ये हमारे नेक्स्ट चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, बाकी ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी, लेकिन हमारे टेन मार्क्स के जो कंप्लीट हो गए हैं ये क्वेश्चंस थे, ये आपको इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से इन्हें प्रिपेयर करना है। ठीक है बच्चे, अब देखो ऐसे ही फाइव मार्क्स के अगर हम आयुष्कामीयाध्याय से देखें फाइव मार्क्स के क्वेश्चन, तो फाइव मार्क्स के क्वेश्चन के लिए जो हमारा इंपॉर्टेंट है वो है ये आयुर्वेद का उपदेश। ये श्लोक पेपर में पूछा जाता है, आयुर्वेद उपदेशेषु विधेय परमादः। ठीक है, ये आपको आना चाहिए। नेक्स्ट श्लोक हमारा ये वाला है, ये भी पेपर में पूछा जा सकता है। चिकित्सा येषु संश्रिता, ये भी आज आ सकता है। तो इस तरीके से जो भी इंपॉर्टेंट श्लोक मैंने यहाँ लिखे हैं, जो पेपर में फाइव मार्क्स के कोटेशन दे देते हैं, कोटेशन देने के बाद उसे एक्सप्लेन करने के लिए दे सकते हैं। ठीक है, तो मैंने ये लिखे हैं यहाँ पर, ये आपको प्रिपेयर करने हैं। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, अपनी बुक में मार्क कर लेना। नेक्स्ट आता है बच्चे यहाँ पर देखो काल अर्थ, ये वाला जो श्लोक है ये फाइव मार्क्स में भी पूछा जा सकता है, इसीलिए यहाँ पे दोबारा रिपीट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये वाला, ये जो कोटेशन है अगर ये फाइव में नहीं आता, टेन में नहीं आता है तो फाइव मार्क्स में आता ही आता है, इसलिए इसे रिपीट किया गया है। ठीक है, और नाम लिखने हैं आपको चिकित्सा के चार पाद के, और ये जो क्वेश्चन है बच्चे फाइव मार्क्स में ही पूछा जा सकता है, इसलिए आपको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा रिलेशन किसके बीच का, रस और दोष के बीच का। जो दोष है हमारे वात पित्त कफ और जो हमारे रस है उनका, उनके बीच का जो रिलेशन है वो। ठीक है, नेक्स्ट आता है हमारा फाइव मार्क्स में ये वाला क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये वाला कोटेशन जो मैंने पीछे पढ़ाया आपको टेन मार्क्स में, ये फाइव मार्क्स से भी आ सकता है। नेक्स्ट है हमारा शॉर्ट नोट लिखना है आपको वीर्य के ऊपर, ये भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट जो हमारा फाइव मार्क्स में बहुत ज्यादा पूछा जाता है वो है हमारा ये वाला श्लोक फर्स्ट चैप्टर से, रोगस्तु दोष वेश्म्यम, ये बहुत ही ज्यादा आता है, दोष साम्य आरोग्यता। ठीक है, ये बहुत ज्यादा आता है। नेक्स्ट है बच्चे टू मार्क्स के क्वेश्चन, टू मार्क्स के क्वेश्चन आप स्क्रीनशॉट ले लो, जैसे वात दोष के लक्षण, पित्त दोष के लक्षण, कफ दोष के लक्षण, जो छोटे छोटे टॉपिक रह जाते हैं हमारे वो हो गए। जैसे name, name the types of धातु, जो धातु है हमारे रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र, उनके टाइप्स मतलब उनके बारे में बताना है कितने टाइप्स की होती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे मल के टाइप्स क्या होते हैं, वीर्य के टाइप क्या है, ट्वेंटी गुण कौन से हैं, गुरु आदि गुण के नाम बताओ। ठीक है, निज रोग कौन से हैं, आगंतुज रोग कौन से हैं, तो ये हो जाते हैं हमारे शॉर्ट नोट्स फाइव मतलब टू मार्क्स के लिए। ठीक है, तो ये बच्चे फर्स्ट जो हमारा चैप्टर है आयुष्कामीयाध्याय, उसमें से जो पूरा मतलब एक ऐसा सोच लीजिए कि इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, इसी तरीके क्वेश्चन पेपर में पुटअप होते हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, इसका जो पीडीएफ है, पीडीएफ जो है आपको, आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। ठीक है, टेलीग्राम का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिसे भी बच्चों को चाहिए वो ले लेगा वहां से। ठीक है, नेक्स्ट चैप्टर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है मैं अपलोड कर दूंगी नेक्स्ट दिनचर्या के ऊपर। ठीक है बच्चे, ओके, थैंक यू.